कि नमस्कार साथियों कि बीए सी पार्ट फर्स्ट के एलजब्रा के स्टेडी हम इस वीडियो श्रीज में कर रहे थे और पिछले वीडियो के अंदर हम करम चय के चक्रों की बारे में बात कर रहे थे कि किसी करम चय के अंदर चक्र क्या होता है और चक्र को किस तरह से लिखते कोई दो किल से तो उनका गोणा भी करमेनिता का पालन करता है और order of a cycle अपने पड़ा था Transposition के बारे में बात कर रहे थे कि Transposition क्या होती है तो दो लंबाई के चक्र को Transposition करते हैं अगर कोई cycle अपने पास यह है Sigma is a cycle A1, A2, A3 and suppose AR तक है तो उस case में इस cycle को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं A1, AR A1, AR-1 A1, AR-2 और इस तर से चलते-चलते A1, A3 A1, A2 तो यहां जितने अवयो हैं यह अगर R है तो आपके पास R-1 पक्षांतर परात हो जाते हैं यहां पर इसकी दो length है वो R लंबाई है का चक्रे तो यह जो संक्य है यह R-1 पक्षांतर परात होते हैं तो अब इसकी बाद के अंदर हमारे पास यह को डिफनिस ना है की इवन एंड ओड पर्मूटेसंस इवन एंड पर्मूटेसंस कि पर्मूटेशन सिग्मा इसकार्ड इन इवन पर्मूटेशन तो टोटल नंबर ओफ प्रक्षांत्र ट्रांस्पोजिशन इज इवन अगर किसी के अंदर पक्षांत्रों की संख्या सम है तो वह सम करम चे कहलाएगा और पक्षांत्रों की संख्या अगर विशम है तो उसके के अंदर वह विशम करम चे क्या लगता है तो सम करम चे में आएगा करम चे में पक्षांत्रों की संख्या सम होगी और विशम करम चे करम चे जिसमें पक्षांत्रों की संख्या पक्षांत्रों मींज ट्रांस्पोजिशन वह सारे के सारे चक्र जिनकी लंबाई दो है विशम हो तो उनको पन विशम करम चे कह लिए अब अगर आपके पास साथ लंबाई का चक्र है तो साथ लंबाई का चक्र का मतलब यदि A1, A2 और A7 तक है मेरे पास सिग्मा इस लेंथ इस सेवन इसका मतलब ये सम करम चे होगा क्यों कि सिग्मा इस इकल दू A1, A7, A1, A6, A1, A5, A1, A4, A1, A3, A1, A2 एक दो तीन चारपान चैंशे पक्षांत्रण तो यह आपका एक सम करम चे होगा कि एवरी पक्षांत्रण और परत्यक पक्षांत्रण विसंग चे होता है परत्यक पक्षांत्रण की बात करेंगे तो परत्यक पक्षांत्रण मिन्स ए आई एज जिर्म दो यह एलिमेंट है लंबाई इसकी दो है और यह एक विसंग करम चे है कि इसके अंदर पक्षांत्रण है अकेला पक्षांत्रण है तो परत्यक पक्षांत्रण मिन्स विसंग करम चे होता है तो यहां पर दो सम करम चे गुणा है दो सम करम चे गुणा हमेशा सम करम चे रहेगा दो विसं करम चे गुणा भी सम करम चे होगा एक सम तथा एक विसं करम चे अगर है का गुणन है तो वो एक विसं करम चे रहेगा तो किसी भी ऐसके उपर परिवास्य जितने भी अन्दर जितने भी अलिमेट यह जितने भी करम चे हैं तो स्म होगा या विशन होगा क्यूस करम 차 के योओ जефर कर में लिखेंगे चकर में लेकर उसको पक्षाणतन के तो देंगे इस विदी के दुद्वाराि और जितने नंबरों पक्षांतन आ रहें अगर समसंख्यां पक्षांतन आ रहें तो समकर्मची होजगा विसमसंख्यां पक्षांतन आ रहें तो विसमसंख्यां पक्षांतन आ रहें तो विसमसंख्यां पक्षांतन आ रहें तो विसमसंख्यां पक्षांतन रहें तो के सभी सम्कर्मचे सभी सम्कर्मचों का समुचे एन कर्मचे गुणंचंग करिया के लिए फेकर एन कोटी वे टू कोटी का समुए होता है देखे एन एसन के समुचे लिए जो सेट एजो है वह एक दो तीन जार एन उसन के उपर परिवासित है यह मालने जी अपने पास एक सेट है कर्मचों का सेट है इसन एसन के अंदर दो पार कर दिये कुछ सम्ग और कुछ अपने विशम करमचे सम्करंचों का अपन नाम देते हैं एन और बीन नाम देते हैं अपन विशम करमचे है तो मान लेते हैं माना एसन में सभी सम्करंचों का सम्गें ए ए एन उचिस तरह कस है एलफा वन एलफा टू और एलफा एम तो इससे अपने मान लिए एम होए तथा सभी विशम करमचों का सम्गें का नाम देते हैं और इससे मान लेते हैं कि बीटा वन बीटा टू एन बीटा आ है तो इसका मतलब यहां पर आ गया है ओडर ओफ ए एन इस इकल टू एम तथा और ओडर ओफ बी एन इस इकल टू और और ओडर ओफ एन प्लस ओडर ओफ बी एन इस इकल टूगा फेक्टोरियल यह पन को पता है किस टोटल करम चे कितने होते हैं तो एसन एक से लेकर एन तकी संख्या और बनने वाले सभी करम चें तो टोटोल फेक्टोरियल करम चें बनेंगे तो यह टोटोटल साट्रेवल एन के बराबर रहा हैं अब हम एसी दिकरना है स्कोर देखते हैं क्या क्या सिद्ध करना है ए एन एक समुहे दूसरा ओर्डर ओफ एन इस इकल टो फ्रेक्टोर एन वई तो ये दो चीज़ें पनको यह सिद्ध करना है तो एन समुहे सबसे पहले देखते हैं चलिए स्टेप फैस्ट सिद्ध करते हैं एन एक समुहे तो सबसे पहले जीवन साचरिये था करम चेगुन साचरिये नियम का पालन करती है आते एन में भी साचरिये लागवे हैं दूसरा लेते हैं एन में भी साचरिये था लागव रहीगे अब जिस एन की बात कर रहे हैं बन तो अपना यह एन हैं सम कुरंचों के सेठ हैं जीटू तच्सम करम चे तो चूंकी तच्सम करम चे एक सम करम चे होता है आते एन में तच्सम करम विद्धे मान है जी थरी यदी अल्फा सम करम चे है तो अल्फा इंवर्स भी एक सम करम से होगा देख़ए अल्फा इंवर्स एल्फा एक फॉंक्सन मैं फहलन है जिसमें अगरे एकvyमिसब्र भी है तो आ इंवर से भी की Tap यह हो जाएगी तो एलफा में जो चक्र है या पक्षांत्रणों की जो संख्या है वो संख्या नहीं बदलेगी जिसे फोर एक्जामपल मैं एलफा इस इकल टू यह लेता हूं 1236 तो एलफा इन्वर्स की जब बात करेंगे तो यह जाएगा 6321 तो यहाँ पर जो पक्षांत्रण है उनकी संख्या नहीं बदलती इन्वर्स करने से तो इसलिए अगर एलफा में सम्करम्चे तो एलफा इन्वर्स भी एक सम्करम्चे होगा इसका मतलब सम्करम्चे का सम्करम्चे और दो सम्करम्चे का गुणन इसलिए एक सम्करम्चे होता है यह अपन पढ़ चुके पहले आते हैं एक सं का उपसम्वए अपने आप में एक यह सम्वए है इसका मतलब सम्करम्चे का उपसम्वए रहेगा अब चेक करते हैं स्टेप सेकिंड और ओर ओफ एन इस इकल तो फेक्टोरल एन वाई टू यह प्रूपर नहीं कि एन के अंद्र पन अलमेंट लिए थे माना कोई एक एलिमेट हम बी एन का उठाते हैं अब बीटा एक एलिमेट है जो बी एन से आ रहा है अपि बीटा अगर कोई बी एन से आ रहा है तब एल्फा वन बीटा एल्फा टू बीटा एल्फा एम बीटा सभी विश्यम करम चे होंगे जुंकि आपके पास जो एन है यह आपने इस दीस लिखा था एल्फा वन एल्फा टू और एल्फा एम यह डायोा इस बीटा को इस सब पर रहुणा कर दिया तो यह सारे के अपने पास विश्यम करम चेंगे और यह सारे क्षा करम से हैं जहां alpha i beta is not equal to alpha j beta योदी alpha i beta is equal to alpha j beta है तब alpha i is equal to alpha j होगा यह हम मान रहें कि सभी bhin ban karmm chai बेन बेन आवायो है तो अगर इनको ब्रावर माल नेकिने को तो एलफा एक दोस्त इलिमेट बरापर हो जाएंगे इसका मन्दी सारे इक सारे अलग लगा तो यहां यह आपके पास इस इंपलाइज एलफा वन बीटा एलफा टू बीटा और एलफा एम बीटा सबी भीन भीन अलग लग है विसम करमचे परंतु विसम करमचों का समुचे हमने बी माना है बी एन माना है इस इंपलाइज यह सारे के सारे हुए हो यह सब यह आपके बी एन होगे इसका मतलब बी एन के अंदर कम से कम यह एम होई हो तो है यह टोटल कितने होई हैं? ये M होई है, इसका मुझलाब बियन में M होई हो को कम से कम है इसम प्लाइब बियन में M से अलिक या M होई हो है कहने का मतलब ये M जो है ये जो BN के इंदर होई हो माने थे R ये M इस R से छोटे होंगे क्योंकि BN के अंदर जो टोटल नूमर ओफ एलेमेंट माने थे हमने माने थे कि इसके अंदर टोटल आर होई हो है अब हम कह रहे हैं कि ये M होई भी इसमें है तो इसका मतलब ये R होई हो, उन M से अधिक होगा पुने लेते हैं पर बीटा बीटा बन बीटा बीटा टू एंद बीटा बीटा आर लेते हैं अब एलफा किसे बीटा लेली है दो विसम करम चोंगा गुणा सम करम चोंगा होता है तथा यहां बीटा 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 वन बीटा बीटा टू एंड बीटा बीटा आर सभी भीन भीन करम से हैं और करम से ही कौन से हैं कि जब सम करम से हैं कि आते हैं कि यह बीटा बीटा वन बीटा बीटा टू यह जो करम से बने अपकर बीटा आर यह सारे के सारी आपके जहें और अगर यह जो आर का मान है इसमें ठोटल नमटर फ़ए उसे छोट होगा तो एक बार हम कह रहे हैं कि M is less than R एक बार हम कह रहे हैं कि R is less than R एक वे दो से और मैं यह नहीं कहूं कि M is less than equal to R और यहां पर भी R is less than equal to M कहूंगा तो एक वे दो से M बराबर R इसका मतलब order of A N is equal to order of B N and this is, this implies order of A N is equal to factorial N Y 2 क्योंकि दोनों का order बराबर है और दोनों का total order factorial N के बराबर होता है इसलिए order of A N आपका factorial N Y 2 रहेगा तो S N के अंदर जो सम करम्चों के संक्या है वो factorial N Y 2 रहेगी अगर मैं S 4 में बात करूं तो S 4 के अंदर order of S 4 is factorial 4 that is 4 तरी बारा बर दोन 24 order of A 4 will be 12 and order of B 4 will be 12 यह इनके आदे रहेंगे थेंक यू कर दो